तो ये है गाईज मेरे एक दिन की मैक्सिम वर्निंग जो मैंने ओनलाइन पीचिंग के थू की है अगर आपको जानना है कि मैंने कौन से कौन से प्लैटफॉर्म का इस्तमाल किया और कौन सी टेक्निक से इतने सारे पैसे कमाई एक दिन के अंदर तो इस वीडियो को आप देख इस आप मैंने में इस प्रदीब कुमार और करेंटली दूइंट इंटर्शिप एस आप इंजिनियर इन कौलकम और सुदेंट एपलाइटी डेली दूइंग मैं मास्टर्स फॉम देयर इन कंप्यूटर साइंस तो यार वाय में में इस वीडियो अनलाइन पीचिंग क्यार ऑनलाइन टीचिंग पर्सनली मैंने की हुई है एंड मुझे उसके चैलेंजिस पता हैं डूणने मैं जर्रली हमें पता नहीं होता कौन सा प्लैटफॉर्म है जिसके तुरू हम कर सकते हैं जो जैन्रून है एक्चुली मैं जिसे लोग पैसे कमा रहे हैं जब मैं ऑनलाइन जोन रहा था तो यार मुझे बहुत जादा दिक्कत वी थी मैं कि स्कैम का शिकार भी हुआ था मेरे काफी सारे पैसे उसमें चले गए थे तो मैं नहीं चाहता मेरे जो विवर्स हैं वो इस चीज़ का शिकार बने तो जब ऑनलाइन टीचिंग की बात आती है तो सबसे पहल अगर साइन से रिलेटेटेट सबजेट्स फ़एंपल कंप्युटर नेट वर्ट्वर्डीए मेंस ऑपरेटिंग सिस्टम यह सारी चीज़ें में हो हुँआ पढ़ा था एंग अगर आपको परदाना है तो साइंस पर नहीं चाहते हो फिजिक्स कैमिस्ट्री मैंस में कुछ करना चाते हो और economics से related कुछ subjects commerce field arts field तो सारे के सारे subjects is कई सारे platforms available होते हैं ठीक है तो आप कुछ भी बढ़ा सकते हो जो आपको interest है जिस सीज में आपको लगते हैं कि यह मैं काफ अच्छे से बढ़ा सकते हैं सबसे पहला जो platform मेरी लिस्त में है वो है superprof तो website है उसकी superprof.co.in तो यह platform मैंने personally use किया हुआ है और मेरी profile है इसके थूँ ही मैंने सारा online में जितना भी काम है वो किया हुआ है and major portion of my online earnings and teaching happen at this particular platform तो मैं इस platform के वारे में आपको बताता हूं यह platform आपको directly connect करता है students के साथ there is no intermediate fees of this particular platform आप अपना advertisement डालते हो कि आपको क्या पढ़ाना है कौन से subject सापको पढ़ाने है उसमें आप अपनी details से लिखते हो अपने बारे में लिखते हो अपने education background के बारे में लिखते हो और आपकी teaching methodology क्या होने वाली उसके बारे में लिखते हो जब आपना ad publish करते हो इस platform के उपर तो बहुत सारे students जो उन particular चीज़ों को ढूड़ रहे होते हैं वह आपका एड़ देखते हैं आपकी profile लेखते हैं फिर वह आपको request बेजते हैं जब आप उनकी request आपको बेज़ती आपको email आता है कि आपको एक request आई है आप उस request को देखते हो इन students की जो description दिया है कि हमें क्या पढ़ना है कैसे पढ़ना है वह सार आप description देखते हो फिर आपके पास option होता है कि आपको एकसेप्ट करना है reject करना है अगर आप एकसेप्ट करते हो तो जो students के contact number और उसके जो details है वह आपको डिस्प्ले हो जाते हैं फिर आप personally उनसे बात कर सकते हो उनको teaching कर सकते हो आप and जो money है वह आप directly students के साथ deal करते हो there is no intermediate intermediate situations like platforms में involved नहीं है अब directly contact कर तो students के साथ तो अभी प्रोफाइल कैसे बनाते हैं कैसे अची प्रोफाइल बनानी है वह मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा आज के इस वीडियो में बताऊंगा कि मेरा experience कि इस तरह का था मैंने क्यों स्टार्ट की टीचिंग क्या था जब मैंने भी टेक के बाद एंटेक जोइन के अंदर फस्ट सेमिस्टर अच्छे से गया हमारा सैकंड सेमिस्टर चल रहा था तो मुझे फील हुआ कि जो मैं आर्निंग कर रहा हूं जो मेरा इस टाइप अना रहा हो बहुत ही कम है एडिट मुझे टीच सर्च करने लग गया ऐसे रिसोर्सेज जहां पर मैं ओनलाइन टीचिंग कर सकता हूं तो वहीं मैं एक स्कैम का भी शिकार हुआ डेटा इंट्री करके एक फील्ड होता है तो वहां पर बहुत जाता स्कैम होते हैं तो मैंने उस स्कैम में अपलाई कर दिया और मेरे 2000 रुप तो अब क्या है कि मेरे कुछ दोस्त थे जिन्होंने गैट टोगेधर प्लान किया था तो मैं वहां गया था तो वहां पर एक मुझे दोस्त मिली स्रश्टी में उसका नाम है तो उसने क्या किया कि मुझे प्लैटफॉर्म के वारे मताया जिसका नाम सुपर प्रॉफ था मैं मैं उसपर घर पर आगे सबसे पहला गाम यही कि उसे प्रोफाइल बनाई और अपने डेटेल्स भरी तो दो-तीन दिन के अंदर ही मुझे गाई रिक्वेस्ट आगी थी हैं मुझे को अन्वर्ट कर लिया था एंड मैं उनको पढ़ाने लग गया था तो जिस वाज करने का और यह मेरा एक्सपीरेंस था फिर मैंने धे Learn Superprofit ग ложकरनेuster किया मैं दिन डिन में 2G पढ़ाने start किया फिर 3 दे फिर मैक्सिमन मैंने चीनमारी प्रेज़ाया पप्सूर six अब्राया पूरे दिन काम ज़्यादा होता है आपका dedication ज्यादा चाहिए होता है आपके skills ज्यादा involved होते हैं तो यहां पर अगर आप teaching करते ओन-line teaching पर आर आप 800-1000 on an average कमा सकते हो कई लोग 500 भी कमाते हैं 400 भी कमाते हैं बट मैंने जो अपना रखा हुआ था वह 800 रखावा था because I respect myself तो वहां से मुझे दीरी दीरे contact साने स्टार्ट होए मेरे locality के लोगों ने मेरे को contact किया काफी जो मेरे से एज में बहुत बड़े हैं 15-15 साल का जिनका experience in industry में उनको कुछ स्किल सीखने हैं computer science के उन्होंने मेरे को contact किया तो दीरी दीरे मेरे network बढ़ा होता गया मेरे को recommendations आने लग गए तो growth मेरा बहुत अच्छा था इस super prof के अंदर मैंने काफी पैसे कमाए and अब since I am working as an internship so I am not doing this as an online teaching because I have to focus on my internship what are pros and cons of online teaching so सबसे पहले मैं बात करना वाला हम pros के बारे में pros है आपको monetary benefits बहुत जादा होंगे आपके पास अच्छा खासा pocket money आएगा अच्छे खासे पैसे आएंगे आपके पास online average आप 30-40,000 रुपे कमा सकते हो एक घंटे पढ़ा के एक देसे एक गंटे पढ़ा के ठीक है अगर आप 2-3 घंटे पढ़ाते हो तो उससे फ्राम multiply कर भटóc तो उतने हैं आप से कमा सकते हो यहां पर और प्रोजेकटस और आप साथ भाई साथ प्रोजेक कर रहे हो तो उससे तो और औजादा गमा सकते हो आप अपने दोस्तों की help ले सकते हो उनको कुछ आप पैसे दे सकते हो और आप अपना कुछ थोड़ा बहुत कमिशन करके भी कमा सकते हो तो इससे क्या होता है कि उनको भी पैसे मिल जाएंगे और आपको भी थोड़ा बहुत कमिशन मिल जाएगा तो इससे फिर आप एक अपनी टीम मना सकते हैं तो उससे और ज्यादा ग्रोथ कर सकते आप इसमें आप टाइम मेनेजमेंट सीख जाओगे अपने आपको थोड़ा एक्टिव फील करोगे कि आपको काफी ज़्यादा चीज़े मैनेज करनी है टाइम टुटाइम कम्यूनिकेशन स्किल्स आपके बहुत अच्छे हो जाएंगे आप लोगों को आपको कन्विंस करना आजाएगा अपनी बात मनवाना आएगा और आप उनको बहतर तरीके से समझाने की आपके वास कैपेबिलिटी आएगी अब हम बात करते हैं कि वाटर नुकसान क्या होते है और लाइन टीचिंग के मेरी जो पावर हाई साइड हो 5 से 5.5 होगी थी तो यानि आपको बहुत जादा और आर्स के अंदर टीचिंग करनी पड़ सकती है वह जो इतना हाई पे करते हैं वह जनरली इंडिया में नहीं होते हैं वह भार के होते हैं और आराइज होते हैं और बहार के भी हो सकते हैं ठीक है तो आपको और आर्स पर पढ़ाना पढ़ सकता है एक से दो बज़े तक भी पढ़ाया है मैंने और सुबह ज़ए अर्ली मॉर्निंग भी हो सकता है पांसे छे भी उठके पढ़ाया है रात को भी पढ़ा सकते हैं तो और आर्स हो सकते हैं आप हों और आप बहुत ज़्यादा il sunt UK तो आपके हैल्थ पहुत जादा फरक पड़ सकता है अप जदा सीरियसली कर रहे हो चैपची का ध्यान निरहां ऩो तो आपकी ऐसे स्थराब हो सकती है आपको अगरगो चमाн सकते हैं अब करते हैं और ऐसे कौन से प्लैटफॉर्म से सुपर प्रॉफ की तरह जो जैनुवन है जहांसे हम आर्निंग कर सकते हैं दूसरे नमर पर आता है हमारा टीचर ओन पर काफी सारे आपको प्रोजेक्ट मिल सकते हैं वहां पर आपको अप्रन थोड़ी बहुत फीस देनी पड़ती है ताकि आपकी जो एड है उसको प्रमोट कर सके हैं वो लोग तो वहां पर मॉनिटरी है आपको इनिशली कुछ देना पड़ सकता है बड़ इस जैन्वन मेरे जो भाहिया है वो यूज करते हैं इस चीज को एंड ही वेरी वेरी सक्सेस्फुल इन एप फिर एक आपने दोस्तों को साथ में बैठके उनके साथ बैठके मैंने देखा है वो किस तरह से वहां से अर्निंग कर सकते हैं वो questions अगरा मैं help करते हैं students की सेम सेम कॉंसेप्ट है कि आप स्टुटेंट्स की प्रॉब्लम सो सॉल्व करते हो उसके बदले वह आपको पैसे देते हैं इस इस एको सिस्टम बात करते हैं गाई इसकुछ टिप्स के बारे में जो कि आपको बहुत दाइब हो सकती है ओलनाइन टीचिंग के अंदर तो ऑल और है कि आप आप राइटिंग पैड इस्तमाल कर सकते हो राइटिंग पैड तीन अजार तक का आजाता है उससे आप बहुत जादा टीचिंग में आप नोट्स वनाने में हेल्प मिल सकती है आपको काफी जादा चीज़ों ऑनलाइन रिसोर्स इसका पर इस्तमाल करिए वे वाचिंग इस वीडियो आप आई होब कि आप अच्छे टीचर बनें ऑनलाइन टीचिंग में आप पच्छों की हेल्प कर पाएं और आप कुछ पैसे घमा पाएं तो यही मेरी इस वीडियो को बनाने की इच्छा थी कि आप इस कैम से भी बच पाएं तो अगर आपको मेरा एफर्ट जो हैं वीडियो बनाने के वह आपको पसंद आ रहे हैं मेरी वीडियो पसंद आ रहे हैं तो प्लीज आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए तो अब आप से मैं मिलूँँगा अगले वीडियो में तब तक के लिए बाए बाए टेक कर नमस्कार एंड सी यू इन एंच वैं लिए 2